दोस्तों, यह वीडियो खासतौर पर आपको प्रेरित करने के लिए बनाया गया है, ताकि आप भी मेहनत करें, upsc जैसी कठिन परीक्षाओं को पास करें और फिर जब आप नौकरी हासिल करेंगे तो जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। जैसे कि ips navjot simi का जीवन अब पूरी तरह बदल चुका है। हाल ही में उन्होंने अपने बेटे का पहला जन्मदिन बड़ी धूमधाम से मनाया। उनके बेटे का ये जन्मदिन उनके परिवार और करीबी दोस्तों के साथ बेहद शानदार तरीके से सेलिब्रेट किया गया। जीवन में ऐसी खुशियां और अवसर तभी आते हैं जब आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर लेते हैं। ips navjot simi पंजाब के गुरदासपुर की रहने वाली हैं। उन्होंने साल 2017 में upsc परीक्षा पास करके ips ऑफिसर का पद हासिल किया। इससे पहले उन्होंने बैचलर ऑफ डेंटल सर्जरी की डिग्री हासिल की थी। हालांकि उनका सपना कुछ बड़ा करने का था और उन्होंने अपने सपनों का पीछा करते हुए ips बनने का फैसला लिया। आज वो बिहार कैडर की एक प्रतिष्ठित ips अधिकारी हैं और रोहतास जिले के एस बड़ी ईपी के पद पर कार्यरत हैं। ips navjot simi के जीवनसाथी भी एक ias ऑफिसर है। उनके पति तुषार सिंगला 2015 बैच के ias अधिकारी हैं और फिलहाल किशनगंज के डीएम के रूप में कार्यरत हैं। दोनों की प्रेम कहानी भी कम दिलचस्प नहीं है। उन्होंने 14 फरवरी यानी वेलेंटाइन डे के दिन शादी की और अब दोनों बिहार कैडर में साथ काम कर रहे हैं। इन दोनों ने शादी से पहले कुछ समय तक एक दूसरे को डेट भी किया था। तुषार ने नवजोत से शादी के बाद अपना ट्रांसफर भी बिहार कैडर में करवा लिया था। ये जोड़ी सिविल सेवा के प्रति अपने समर्पण के लिए जानी जाती है। navjot simi का मानना है कि upsc जैसी परीक्षा पास करने के लिए दृढ़ निश्चय और motivation की जरूरत होती है। उन्होंने छात्रों को सलाह दी है कि अगर आप परीक्षा पास करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने लक्ष्य को स्पष्ट करें और यह समझें कि आप सिविल सेवा में क्यों जाना चाहते हैं। यही स्पष्टता और समर्पण आपको सफल बना सकते हैं। इस वीडियो का उद्देश्य भी यही है कि आप जीवन में अपने सपनों को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत करें, क्योंकि एक बार जब आप सफलता हासिल कर लेते हैं तो जीवन में बदलाव और खुशियां आपके सामने होंगी। तो अगर आप भी अपने जीवन को बदलना चाहते हैं तो मेहनत करें, खुद पर विश्वास रखें और upsc परीक्षा की तैयारी पूरी निष्ठा से करें। याद रखें, सफलता के बाद का जीवन अलग ही होता है, एकदम खुशियों से भरा हुआ। तो दोस्तों, इसी तरह की प्रेरणादायक बातें और upsc परीक्षा की तैयारी के टिप्स के साथ हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक मेहनत करते रहें, अपने सपनों को साकार करने की दिशा में कदम बढ़ाते रहें और हमेशा मोटिवेटेड रहें। आपका लक्ष्य आपके इंतजार में है। ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करें।